नमस्कार स्वागत है साहितिक जरो का चैनल पर आज हम करेंगे डोक्टर नगेंदर का आलोचनात्मक सिधान्त इसके बारे में हम जानने की कोशिश करते हैं तो आईए देखिए देखिए सबसे पहले अगर बात करें डोक्टर नगेंदर के जनम की तो इनका जनम नो मार्श को हुआ कहां पर हुआ अलिगड में और 1915 में इनका जनम हुआ यह आप यहां पर ध्यान में रखेंगे उसके बाद इनके देहांद को अगर देखें तो 27 अक्तुबर 1999 में नई दिल्ली में इनका निधन या देहांद हुआ डोक्टर नगेंदर का साहितिक जीवन कवी के रूप में शुरू हुआ 1937 में उनका पहला कव्य संग्रा जिसका नाम क्या है वन माला परकाशित हुआ इसमें विद्यार्थी काल की जो गीति कविताईन हुने लिखी थी उसको संग्रहित किया गया है एमे करने के बाद 10 सालों तक दिल्ली के कॉमर्स कोलेज में अंग्रेजी के ध्यापक रहे पांच वर्ष तक ओल इंडिया रेडियो में काम किया उसके बाद वो दिल्ली विश्यविद्याले के हिंदी विभाग के अध्यक्षपत से निवरित होकर वहीं पर रहने लगे हिंदी के परमुख आधनिक आलोचकों में उनकी विशेश जगए हैं वे सुलजेवे विचारक और गहरे विशलेशक भी थे अब अगर इनके बात करें कि इनका आलोचना सिध्धान्त क्या है तो जोक्तर नगेंदर ने हिंदी आलोचना को वहवारिक और सैध्धान्तिक द रस सिध्धान्त में रस की सांगोपांग विवेचना करते वे उन्होंने पुने परतिस्टित करने का जो पांडित्य पुर्ण प्रयास किया है वो रसवाद को और भी जादा द्रड़ता से स्थापित करने का प्रयास है ये इस सिध्धान्त को लेकर आचरे रामचंदर परसिद्धी है और विश्मे से समन्वित चायवादी कावे की अंतरमुखी साधना, सोंद्रय चेतना और कलात्मक छवियों के प्रति विशेश आकरिष्ट थे यानि चायवाद की बाते उन्हें बहुत जादा परभावित करती है अंतरमुखी साधना यानि केवल अपने मन में ऐसे विचारो को उत्पन करना जो हम चायवाद में देखते हैं देखे यहां चायवाद में अंतरमुखी विचार कैसे हैं क्योंकि सब का जो दृष्टी कोण है वो व्यक्ति वादी है चायवाद में व्यक्ति प्रधान है इसलिए उस समय के जो विचार है वो अंतरमुखी विचार है या अपनी और आकर्शित करती है इनकी रचना सुमित्रा नंदन पन्त समय काल है 1938 में इसी मनोदशा का प्रिणाम है यह रचना किसका छायावादी परभावित जो इनकी मनोदशा है इसके विप्रीत साकेत एक अध्यन 1949 में आई यह उनकी शास्त्रिय अभिरुची को व्यक्त करन वाली रचना है कहने का भाव क्या कि जो समित्रा नंदन पन्त है देखिए स्वयम चायावादी कभी है और उनको विशलेशित किया है 1938 में इस रचना के माध्यम से तो यहां पर चायावाद का परभाव देखा जा सकता है इसके बाद जो इनकी साकेत एक अध्यन नामक जो उसमें जो शास्त्रिय अभिरूची होती है या जो शास्त्रिय नियम होते है आलोचना के उसको आधार बनाया गया है रिति कावे की भुमिका 1909 दूसरी इनकी रचना है देव और उनकी कविता 1909 इसी के लिए अध्यन लेखन करब में उनकी रसवादी दृष्टी पूरंत पुष्ट हो गई है देखे रितिकाल ले इन कव्वे की अगर बात करें तो वो तो वैसे भी रसवादी कव्वे है उसकी चर्चा यहां पर की है यानि रितिकाल को आधार बनाया है देव और उनकी कविता को यहां पर आधार बनाया है इन दोनों ही रचनाव में उनका कौन सा द्रिश्चिकून दिखाई देता है रसवादी द्रिश्चिकून किन्तो संस्कृत कावे शास्तर में विवेचित रस को उन्होंने जोंका त्यों सविकार नहीं किया कहने का भाव क्या है कि जो संस्कृत के काव्य शास्तर में रस को परिभाशित किया गया है उन्होंने उसकी नकल मात्र नहीं की बलकि उसका विवेचन किया है और किसके आधार पर मनो विज्ञान के आधार पर और इसी की साहिता से उन्हें रस्वाद को सभीकार किया है आदि गरंतों में उनकी तीखी मनोविज्ञानिक दिष्टी को सहज ही पाया जा सकता है यानि इनकी आलोचना किस आधार पर की है मनोविज्ञान के आधार पर इसलिए कुछ लोगों ने उन्हें भ्रह्मवश फ्राइडवादी आलोचक कहा है इसमें संदे नहीं कि के सिध्धानतों को पुष्ट करने का साधन है उदेश्य नहीं है यानि उसकी विवेचना उसकी चर्चा करना उसकी आलोचना करना या उसको विस्तार से भढ़नित करना ये इनका उदेश्य नहीं है बलकि फ्राइड के मनोविज्ञान या मनोविशलेशन वाद का सहरा उन उन्होंने लिया है रसवाद पर अपनी द्रिश्ची के अंद्रित करके भी डोक्तर नगेंदर जी आधुनिक साहित्य और समसामाईक आंदोलों से बराबर जुड़े रहे हैं ऐसा नहीं है कि वो रसवाद के आनंद में डूबे रहे उन्होंने जो हमारी ततकालिन प्रस्तित जो आंदोलन चल रहे थे उनसे जुड़े रहे जहां उन्होंने कामाईनी के अध्यन की समस्य हैं ये 1962 में आया गरंत की रशना की इसके साथ वो नई कवीता उपन्यासों और कहानियों को भी समय समय पर मुल्यांकित करते रहे हैं नई समिक्षा नई संदर्व नई समिक्षा नई संदर्व कोन से हैं जो हमारे मान में मुल्यों का विगटन हो रहा है सांस्कृतिक संकट हमारे सामने खड़ा है जो आध्यनिक्ता वाद है उसके अनेक प्रशन है जो हमें जखचोरते हैं इन सब पर भी उन्होंने अपने विचारों के विवेक्षा इस आलोचना के माध्यम से की हैं नई से नई विशो में उलजते रहने के कारण उनकी रसवादी दृष्टी में एक नया संतूलन आया है यानि केवल प्राचीन से नहीं जुड़े रहे नया भी नई पन को भी अपनी रशनाओं में अपने दृष्टी कोन में लेकर आये हैं इ उनका परचार परसार करने का आग्रे करते हैं रस या आनंद के प्रति उनके आग्रे से ये शंका हो सकती है कि क्या वे जीवन और जगत को साहित्य से संबन नहीं मानते लेकिन इस संबन में उनका क्या विचार है कि समाज का तिरिसकार करने से लेख की आत्मा की क्षती होती क्यूंकि जब निश्चल आत्मा भिवेक्ति करता रहेगा तो उसकी कृति मुल्यहिन हो ही नहीं सकती और अगर वो निश्चल होकर रचना नहीं करेगा तब क्या होगा उसकी आत्मा को क्षति होगी और उसकी रचना भी मुल्यहिन हो जाएगी लेकिन अगर वो आपनी आत्मा की पुकार सुन रहा है समाज के साथ संतुलन बना कर चल रहा है उसका तिरसकार नहीं कर रहा तो उसकी आत्मा के ख्षति नहीं होगी बलकि उसके जो भाव है उनकी जो अभिव्यक्ति है वो संपूर्ण समाज उसको सविकार करेगा इसके साथ उनका आग्रे है कि प्रश्कृ परिश्करत आनंद और निश्चल आत्मा विव्यक्ति के प्रति है परिश्करत जो आनंद है वो क्या होता है वो होता है शुद्ध भाव यानि शुद्ध आनंद की जो प्राप्ति और निश्चल बिना किसी छल के अपनी आत्मा के भाव आत्मा अभिव्यक्ति यानि अपने म साथ ही उन्होंने कवी के वेक्तितों पर भी जोड दिया है इसका अभिप्राई क्या है कि छायावादी मान्यताओं को सविकरिती देखे छायावाद कवी को महतो देता है उसकी वेक्तितु को महतो देता है तो इन्होंने भी उनको सविकार किया है जिस का व्यान दोलन ने उन अगेंदर जी परिश्कृत आनंदा नुभूती में ही नैतिक मुल्यों का समावेश कर लेते हैं। उनका ये सिधान रिचर्ड्स के मुल्य सिधान के समानांतर दिखाई पड़ता है। रिचर्ड्स के अनुसार भी कव्य का मुल्य नैतिक्ता से संबंधन होकर अंतर वृतियों के सामंजसे पर निर्भर करता है। अंतर वृतियां जो हमारी मानसिक स्थिती हैं, जो हमारी मन के भाव हैं। भारतिय सोंद्रे शास्तर की भूमी का शिर्षक अपने नविंतम उन्होंने हिंदी समिक्षक के एक अन्य अभाव की पूर्थी की है। कौन सी रचना में भारतिय सोंद्रे शास्तर की भूमी का में। अगर इनकी वहवारिक आलोचना और सिधान्तिक आलोचना में पृतिकर एक सुतरता हम देखें तो वो हमें दिखाई पड़ती है। यान की प्रेरणा से आचार्य विश्वेश्वर ने अभिनाव भारती, वक्रोक्ती जीवितम, ध्वन्य लोग, नाट्य शास्तर, काव्य प्रकाश, आदी को हिंदी में अनुतित किया। इसके बाद पास्चात्य काव्य शास्तर के कुछ क्लासिक गरंथों के अनुवार भी उन का अनुवाद है और काव्य कला होरेस की आरे, आर्स पोईटिका का अनुवाद है, इनका प्रकाशन भी हो चुका है। यह उनको हम कहते हैं और आर्स यह पोईटिका जो इनकी रचना है, यह बहुत प्रसीत है, आप इसके बारे में अच्छे से जानते होंगे, इनका प्रक सेंस्बरी के लोसाई क्रिटिकाई की पद्दती पर उन्होंने पास्चात्य कावे शास्तर की परंपर शीर्षक गरंथ की रच का संपादन कार्य भी किया है जिसमें यूरोप के प्रतिनिधी आलोचकों के मुख्य सिधानतों का संकलन किया गया है यहां पर आप ध्यान रखे कि पास्चात्य कावे शास्तर की परंपरा इसके आधार पर जो यूरोप के प्रतिनिधी आलोचक हैं उनके सिधानतों को शामिल करने की कोशिश हिनों ने इसमें की है तो इन जो इन्होंने अन्वाद कार्य किया है इन अन्वादों से दो लाब हुए एक तो यह हुआ कि अ अनुदित मूल गरंतों में समयक अध्यन और विशलेशन द्वारा अपनी स्वतन तर्मानेताएं पना सकता है दूसरा यह है कि इससे स्वयम नगेंदर जी को अपनी समिक्षा सिधानतों को संतुलित और समन्वित बनाने के लिए व्रहत यानि बड़ा आयाम मिल गया है तो तो क्या हुआ कि हिंदी के जो समिक्षक हैं वो अनुदित मूल गरंतों के समयक यानि संपूर्ण अध्यन और विशलेशन द्वारा अपनी स्वतन तर्मानेता बना सकता है और दूसरा क्या है कि स्वयम जोक्तर नगेंदर जो हैं यह अपने समिक्षा सिधानतों को संतुलि और समन्वित कर सकेंगे किसके कारण अनुवाद जो रचनाएं मिली जो रचनाएं हैं जो या देश या विदेश के जो अन्य आलोचना कित्मक रंत है या अन्य विजार धाराएं हैं उनका अनुवाद करके भी इन्होंने आलोचना साहित्य को सम्रिध ही किया है तो इसके स पर ध्यान में रखेंगे तो इसी के साथ उमीद करती हूं कि प्रेशन आपको अच्छे से समझ में आया होगा बहुत बहुत धन्यवाद इसी तरह चैनल से चूझ रहें